Hey guys, welcome back to channel, this is the YouTube boy with you. CSK को अब सिर्फ एक मैच चाहिए, इनके आगे क्यों लग जाएगा, सीएसके क्वालिफाई कर जाएगी। लेकिन केकेआर अभी नहीं है तैयार। केकेआर को अभी अपने बचे हुए सारे मैचेस जीतने पड़ेंगे, तभी ये पहुंचेंगे या फिर नहीं पहुंचेंगे तब भी ये श्योर नहीं है, ठीक है। तो इनके लिए चीज़ें उतनी आसान नहीं रहने वाली है। एटलीस्ट ये मुकाबला जीत कर अपनी आगे की उम्मीदें बरकरार रखने के इरादे से उतरेंगे। वहीं सीएसके की टीम ये मुकाबला जीतकर यहीं पर क्वालिफाई करना चाहेगी और अपने बाकी बचे हुए मैचेस को जीतकर सीएसके की टीम टॉप टू में फिनिश करना चाहेगी। ऐसे में दोनों टीमें अपना जान लगा देंगी। काफ़ी कमाल का मुकाबला होने वाला है ये, तो आप बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ, क्योंकि हम करने वाले हैं इस कमाल के मुकाबले की बात। आपको बताएंगे कौन सी टीम मुकाबला जीत सकती है, पिच रिपोर्ट फैंसी टीम के साथ साथ बहुत सारी बातें इस मैच से रिलेटेड करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे दो रिक्वेस्ट है। पहला ये कि इस वीडियो को अभी लाइक कर दो, एक हज़ार लाइक का टारगेट। दूसरा ये कि हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, क्योंकि टेलीग्राम चैनल पर ही असली प्रेडिक्शन आता है। टॉस, मैच, सेशन, दुनिया भर के जो प्रेडिक्शन होते हैं वहीं पर कवर किए जाते हैं। आइए शुरुआत करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो एम चिदम्बरम स्टेडियम चेपॉक में ये मुकाबला खेला जाने वाला है, चेन्नई के होम ग्राउंड पे। एक सौ सत्ताईस मैच यहाँ हुए हैं, सड़सठ मैच डिफेंड, अंठावन मैच चेस, एक सौ पचास, एक सौ साठ का ऑन पेपर एवरेज स्कोर है। लेकिन इस आईपीएल के दौरान यहाँ पे रन्स आए हैं, रन्स देखने को मिले हैं, बड़े बड़े टोटल बने हैं, चेस भी हुए, डिफेंड भी हुए, बट स्टिल यहाँ पर चेस करना उतना ईजी नहीं रहा। अभी आखिरी मुकाबले में हमने देखा किस तरीके से चेन्नई ने दिल्ली कैपिटल्स के सामने एक सौ सड़सठ का टोटल डिफेंड किया। तो यहाँ पर चेस अभी भी आसान नहीं है और इस मैच में भी जैसे जैसे गेम आगे बढ़ता जाएगा विकेट टूटती जाएगी, विकेट स्लो होती जाएगी। तो पहली पारी में बैटिंग करने वाली टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। 180 प्लस के आसपास का टोटल हमें देखने को मिल सकता है। हेड टू हेड बैटल्स की बात की जाए तो उनतीस मुकाबले इन दोनों टीमों के बीच खेले गए हैं। उन्नीस सीएसके जीती है, दस केकेआर जीती है। इस साल भी इन दोनों टीमों के बीच एक मुकाबला खेला गया है और वो मुकाबला सीएसके ने जीता था। दो सौ पैंतीस का विशाल का स्कोर सीएसके ने खड़ा किया था और केकेआर जो एक सौ सत्तर अस्सी के आसपास ही पहुंच पाई थी। बड़ी जीत दर्ज की थी सीएसके ने वहां पे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा प्लेयर स्पॉट के बारे में, जो कि बहुत ही कमाल का प्लेटफॉर्म है और आजकल मैं यहीं पर फैंटेसी गेम खेल रहा हूं, यहीं पर खेल रहा हूं, ठीक है। तो आपको भी प्लेयर स्पॉट पे ही खेलना है, जहां पर आप फैंटेसी क्रिकेट खेलने के साथ साथ लूडो, कैरम और भी दुनिया भर की गेम्स में पार्टिसिपेट कर सकते हो। तो प्लेयर स्पॉट पर दिन भर ऑफर चलते रहते हैं, फ्री गिव भी चलता रहता है। ऑफर्स के बारे में जानने के लिए आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर मैं ऑफर्स बताता रहता हूँ। फ्री गिव में पार्टिसिपेट करने के लिए मेरा कूपन कोड जरूर यूज कर लेना, I N E T V one two three. साथ ही साथ टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना ताकि आपको पता चल सके कि फ्री गिव अवे किस वाले कॉन्टेस्ट में, कौन से वाले कॉन्टेस्ट में चल रहा है। फटाफट डाउनलोड करो प्लेयर स्पॉट। आइए अब बात करते हैं चेन्नई सुपर किंग की। तो बारह मैच खेले, सात जीते, चार हारे, दूसरे नंबर पे पॉइंट्स टेबल पे बने हुए हैं और सिर्फ एक जीत चाहिए इन्हें क्वालिफाई करने के लिए। आखिरी मुकाबले में ये दिल्ली के खिलाफ एक सौ सड़सठ का टोटल डिफेंड किए थे, सत्ताईस रन से मैच जीते थे। उससे पहले एमआई को सिर्फ एक सौ उनचालीस पे रोककर मुकाबला जीते थे। यानी कि bowling was the concern with CSK, but अभी हाल फिलहाल में इनके गेंदबाजों ने काउंटर अटैक करने की कोशिश की है, छोटे छोटे टोटल्स पे जो है सामने वाली टीम को रोका है, साथ ही साथ छोटे छोटे टोटल को डिफेंड भी किया है। इसका मतलब ये है कि इनके गेंदबाज अब धीरे धीरे फॉर्म में आ रहे हैं। पथिराना अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, अच्छी इकोनॉमी के साथ दो तीन विकेट हर मैच में ले रहे हैं। तुषार देशपांडे अपनी इकोनॉमी पे कंट्रोल कर रहे हैं, अगर एक आध दो विकेट और लेते हैं तो शायद पर्पल कैप होल्डर भी बन सकते हैं। उसके अलावा थिक्सेना भी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, जडेजा अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, और मोइन अली भी अच्छी गेंदबाजी करें। तो गेंदबाजी में विकल्प बहुत ज़्यादा है, साथ ही साथ इनके गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी करें और इनके जो तुड़ुक के के हैं दीपक चहर, जिस पे ये टीम बहुत भरोसा करती है, बहुत रिलाई करती है, हर मैच में दो दो विकेट निकाल रहे हैं, अच्छी गेंदबाजी करें। तो इनकी गेंदबाजी जो कि बहुत बेकार हो रही थी, अब फॉर्म में अचानक से आ गई है, जो कि बहुत अच्छी बात है चेन्नई सुपर किंग के दृष्टिकोण से। वही बैटर्स ऑलरेडी फॉर्म में थे। आखिरी मुकाबले में हमने देखा कि ना ऋतुराज चले ना ही कॉनवे अंत तक खेले, लेकिन फिर भी टीम एक सौ सड़सठ तक पहुंच गई। किसी एक बल्लेबाज ने फिफ्टी तक नहीं जड़ी और प्रॉपर टीम गेम हमें देखने को मिला। सभी ने बीस, पच्चीस, तीस ऐसे करके स्कोर बनाए। जो हाई स्कोर था चेन्नई की तरफ से शायद पच्चीस रन था, बट फिर भी टीम जीत गई और टीम ने अच्छा स्कोर बोर्ड पे खड़ा किया, सम्मानजनक फाइटिंग टोटल खड़ा किया। मतलब प्रॉपर टीम गेम हमें देखने को मिला और सभी बल्लेबाज अच्छे फॉर्म में हैं। ऋतुराज, डिवॉन कॉनवे टीम को अच्छी शुरुआत दे रहे हैं, मोमेंटम दे रहे हैं पावर प्ले में। मिडिल ओवर में शिवम दुबे, रहाणे अच्छे फॉर्म में, रायडू भी अच्छे टच में नजर आते हुए दिखाई दिए थे। आखिरी मैच में तेईस बनाया था और जड्डू और धोनी तो है ही फिनिशिंग टच देने के लिए। मोइन का फॉर्म जो है टीम के लिए कंसर्न जरूर है, लेकिन वो भी एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि कभी भी फॉर्म में वापसी कर सकते हैं। टॉप फोर की बात की जाए तो डिवॉन कॉनवे चेन्नई की तरफ से पहले टॉप फोर हो सकते हैं। चौवालीस, बानवे, छप्पन बहुत सारी डिसेंट पारियां रिसेंट में इनकी आई है और इस मैच में भी डिवॉन कॉनवे का बल्ला चल सकता है। ऋतुराज गायकवाड़ तीस, पैंतीस, चालीस हर मैच में बना रहे हैं, बहुत अच्छे फॉर्म में है, इस मैच में भी रन बनाते हुए नजर आ सकते हैं। रहाणे आखिरी मीट में केकेआर के खिलाफ इकहत्तर रन आए थे और बहुत अच्छे फॉर्म में इस मैच में भी इनकी बल्ले से जो है, इनके बल्ले से रन हमें देखने को मिल सकते हैं। मोइन अली जो है केकेआर के लेफ्ट हैंडर्स को परेशान कर सकते हैं, अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं और टॉप ऑफ फोर साबित हो सकते हैं। उसके अलावा पथिराना तीन विकेट, तीन विकेट, दो विकेट हर मैच में दो तीन विकेट झाड़ के ले जा रहे हैं, इस मैच में भी ले जा सकते हैं, टॉप ऑफ फोर साबित हो सकते हैं। जड्डू का नंबर्स केकेआर के खिलाफ बहुत अच्छा है, फॉर्म में भी हैं, उनतीस पारियों में चार सौ सैंतीस रन बनाने के साथ साथ उन्नीस विकेट भी ले चुके हैं, तो जड्डू का जादू भी हमें देखने को मिल सकता है। आइए अब बात करते हैं केकेआर की। तो बारह मैच खेले हैं, पांच जीते हैं, सात हारे हैं, सातवें नंबर पर बने हुए हैं और अगर यहाँ से ही एक भी मैच हारे तो उम्मीदें भी इनकी खत्म हो जाएगी, उम्मीदें तो अभी बरकरार हैं, ठीक है। आगे सभी मैचेज इनको जीतने होंगे। आखिरी मुकाबला आरआर से ये लोग हार गए, बुरी तरीके से हारे, एक सौ उनचास पे आठ इन्होंने बनाया था और आरआर सिर्फ तेरह ओवर में जीत गई। पहले बैटिंग कोलैप्स हुई, फिर बॉलिंग कोलैप्स हो गई और उससे पहले भी बैटिंग बॉलिंग इनकी कोलैप्स रही है। Bowler was the concern with KKR, शुरू से अंत तक बॉलिंग इनके साथ कंसर्न रही है। नारायण, सूर्यांशु शर्मा, चक्रवर्ती जैसे क्वालिटी जो है स्पिनर सिस्टम के पास मौजूद हैं, जो कि चेपॉक में अच्छी गेंदबाजी तो कर सकते हैं, लेकिन इस टूर्नामेंट के दौरान बहुत मार खाए हैं, बहुत मार खाए हैं। विकेट्स मिले हैं लेकिन इकोनॉमी पे कंट्रोल नहीं कर पाए हैं, तो गेंदबाजी इनके साथ मेजर कंसर्न है। पेसर्स भी काफ़ी सारे क्वालिटी हैं। बैटिंग की बात की जाए तो बैटर्स इनके बहुत अच्छे फॉर्म में, आखिरी मुकाबले में एक्सपोज जरूर हो गए थे, लेकिन उससे पहले रॉय ने बहुत सारी विध्वंसक पारियां खेली है। अय्यर ने आखिरी मुकाबले में फॉर्म में वापसी किया था और स्टार्टिंग में भी अच्छे फॉर्म में नजर आए थे। राणा का रन हमें देखने को मिला, राणा भी रन बरसाते हुए नजर आए हैं। रिंकू ने भी जो है रन करके दिए जब जब मौका मिला है। तो इनके चार पांच बल्लेबाज अच्छे फॉर्म में, साथ ही साथ रसल का मसल पावर भी हमें बीच बीच में देखने को मिला है। गुरबाज जो है कंसिस्टेंट नहीं रहे हैं, लेकिन वो भी बहुत ही खतरनाक बल्लेबाज हैं और इस टूर्नामेंट में उन्होंने भी रन किए हैं। तो बल्लेबाजी इनकी सबसे बड़ी ताकत है और अगर इनके सामने जीतना है तो भैया आपको 200 प्लस का टोटल सेट करना होगा या फिर अच्छी गेंदबाजी करनी होगी अगर KKR पहले बल्लेबाजी करती है तो। टॉप ऑफ ओवर्स की बात की जाए तो राणा पहले टॉप ऑफ ओवर हो सकते हैं। हाल फिलहाल में 40-50 की इन्होंने बहुत सारी पारियां खेली हैं, फॉर्म बहुत अच्छा है। रॉय बहुत अच्छे फॉर्म में है और आखिरी मीट में मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करने आए थे, सीएसके के खिलाफ इकसठ रन बनाया था, यहाँ पर भी बल्ला चल सकता है। अय्यर संतावन रन बनाए थे, आखिरी मुकाबले में फॉर्म में वापसी किया था, तो वेंकटेश अय्यर भी इस मैच में टॉप ऑफ ओवर साबित हो सकते हैं। बहुत ही कमाल के बल्लेबाज, सीएसके के खिलाफ अच्छा भी खेलते हैं। वरुण चक्रवर्ती यहाँ के विकेट का इस्तेमाल कर सकते हैं और इस टूर्नामेंट में इन्होंने कभी कभार अच्छी गेंदबाजी भी की है, विकेट्स भी निकाले हैं, टॉप परफॉर्मर साबित हो सकते हैं। रिंकू सिंह ने आखिरी मीट में सीएसके के खिलाफ तिरपन रन बनाए थे, फॉर्म बहुत अच्छा है। अगर टॉप ऑर्डर कोलैप्स करता है तो इनकी बैटिंग जल्दी आएगी और ये रन कर सकते हैं। बात कीजिए अगर हमारी फैंटेसी टीम की तो हमारी सेफ टीम के कैप्टन है कॉनवे और वाइस कैप्टन है पथिराना। वहीं हमारी मेगा लीग की टीम, ग्रैंड लीग की टीम हमने बनाई है प्लेयर्स स्पॉट पे। आजकल मैं प्लेयर्स स्पॉट पे ही खेल रहा हूँ, आपको भी यहीं खेलना है, जहाँ पर मेरी फैंटेसी टीम के कैप्टन है रहाणे और वाइस कैप्टन है तुषार देश पांडे। ये रिस्की टीम है। बाकी फाइनल अपडेटेड टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिलेगी और प्लेयर स्पॉट पे जो फ्री गिव अवे चल रहा है उसकी जानकारी भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिल जाएगी। तो फटाफट हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। बाकी बहुत सारी अपडेट्स वहीं पर आती है तो इसलिए भी आपको ज्वाइन करना ही पड़ेगा, तो फटाफट ज्वाइन कर लो। आइए बात करते हैं फाइनल वर्डिक्ट की, final prediction and possible outcome की। तो मेरे एनालिसिस के अनुसार ये जो मुकाबला है चेन्नई सुपर किंग की टीम जीत सकती है। जी हाँ, according to me CSK may be the winner of this match. बाकी मैं तो हमेशा से कहता हूँ ये मेरा एनालिसिस है, सुनो सबकी करो अपनी। ये सारी वीडियो देखने के बाद, सारा ओवरव्यू सुनने के बाद आपका प्रेडिक्शन क्या कहता है वो ज़्यादा मैटर करता है। Make your own call, make your own decision. धन्यवाद।